नमस्कार, Only NEWS NATION में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से। कांग्रेस ने 60 सालों तक देश पर शासन किया, लेकिन उसने देश के सामने मौजूद समस्याओं का समाधान करने की जगह उसे उलझाए ही रखा। कांग्रेस पार्टी के एक परिवार ने केवल अपनी तिजोरी भरने पर ही पूरा ध्यान लगाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसीलिए कहा था कि कांग्रेस की संस्कृति अटकाने, लटकाने और भटकाने की रही। 2014 में जब BJP की सरकार बनी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहल से इन सभी समस्याओं, गड़बड़ी और गलतियों को ठीक किया जा रहा है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़ें, आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। हमें अपनी राय जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें यूपीआई नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर सहायता राशि देकर हमें प्रोत्साहित करें। अब चलिए खबर को आगे बढ़ाते हैं। कांग्रेस की सरकार में 50 साल पहले शिलान्यास की गई योजनाओं को भी आज पीएम मोदी पूरा करवा रहे हैं। इसी तरह 1968 में शत्रु संपत्ति अधिनियम बना दिया गया, लेकिन इन संपत्तियों का निपटारा नहीं किया गया। अब मोदी सरकार ने शत्रु संपत्तियों की पारदर्शी तरीके से नीलामी की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अधिकारियों के अनुसार कुल 12,611 प्रतिष्ठान हैं जिन्हें शत्रु संपत्ति कहा जाता है, जिनकी अनुमानित कीमत 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक है। देश में 12,611 शत्रु संपत्ति, अनुमानित कीमत 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक। अधिकारियों के अनुसार कुल 12,611 प्रतिष्ठान हैं जिन्हें शत्रु संपत्ति कहा जाता है, जिनकी अनुमानित कीमत 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक है। भारत के शत्रु संपत्ति अभिरक्षक यानी सीईपीआईए के पास मौजूद 12,611 संपत्तियों में से कुल 12,485 पाकिस्तानी नागरिकों से संबंधित हैं और 126 चीनी नागरिकों से संबंधित हैं। सबसे अधिक शत्रु संपत्ति उत्तर प्रदेश में है, यहां उनकी संख्या 6,255 है। पश्चिम बंगाल में 4,088, दिल्ली में 659, गोवा में 295, महाराष्ट्र में 208, तेलंगाना में 158, गुजरात में 151, त्रिपुरा में 105, बिहार में 94, मध्य प्रदेश में 94, छत्तीसगढ़ में 78 और हरियाणा में 71 शत्रु संपत्तियां हैं। केरल में 71, उत्तराखंड में 69, तमिलनाडु में 67, मेघालय में 57, असम में 29, कर्नाटक में 24, राजस्थान में 22, झारखंड में 10, दमन और दीव में 4 के अलावा आंध्र प्रदेश तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ऐसी एक-एक संपत्ति है। भारतीय शत्रु संपत्ति संरक्षण करता है शत्रु संपत्ति का प्रबंधन। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय कुमार मिश्रा ने लोकसभा में जुलाई 2023 में कहा था कि सरकार ने शत्रु संपत्तियों की सूची प्रकाशित की है। Pakistan और चीन की नागरिकता लेने वाले लोगों द्वारा छोड़ी गई संपत्तियों को शत्रु संपत्ति कहा जाता है। शत्रु संपत्तियों यानी चल और अचल दोनों का प्रबंधन और निपटान भारतीय शत्रु संपत्ति संरक्षक यानी सीईपीआई की ओर से किया जाता है। यह प्रक्रिया शत्रु संपत्ति अधिनियम 1968 और इसके नियमों और इस संबंध में जारी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए किया जाता है, जो सार्वजनिक रूप से उपलब्ध है।
ऐसी कई परियोजनाएं थीं जो कांग्रेस राज में वर्षों से अटकी पड़ी थीं और मोदी राज में उन पर तेजी से काम हो रहा है और राष्ट्र को समर्पित किया जा रहा है। इस पर एक नजर। कांग्रेस की अधूरी परियोजनाओं को पूरा कर रहे हैं पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 अक्टूबर 2020 को हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में बनाई गई अटल सुरंग का उद्घाटन किया। यह दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। इस टनल को बनाने का ऐतिहासिक फैसला 3 जून 2000 को लिया गया था, जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे। 26 मई 2002 को इसकी आधारशिला रखी गई थी। उसके बाद 10 साल तक कांग्रेस की सरकार ने सामरिक रूप से महत्वपूर्ण इस परियोजना को लटकाए रखा। 2014 पीएम मोदी के सत्ता में आने के बाद इस पर तेजी से कार्य किया गया और इसे पूरा किया गया। अटल टनल मनाली के लेह के बीच की दूरी को 46 किलोमीटर तक कम करती है और यात्रा के समय को भी 4 से 5 घंटे कम कर देती है। यह 9.2 किलोमीटर लंबी सुरंग है जो कि मनाली को पूरे साल लाहौल स्पीति घाटी से जोड़े रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इससे पहले घाटी हर साल लगभग छह महीने तक भारी बर्फबारी के कारण अन्य हिस्सों से कट जाती थी। सुरंग को समुद्र तल से 3000 मीटर यानी 10,000 फीट की ऊंचाई पर हिमालय की पीर पंजाल श्रेणी में आधुनिक तकनीक के साथ बनाया गया है। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा था कि 2014 तक इस टनल का सिर्फ 1.5 किलोमीटर तक ही हो पाया था। इस प्रोजेक्ट की 2014 के पहले जो स्पीड थी उसके मुताबिक ये टनल 2040 में पूरी होती। उन्होंने कहा कि देश के विकास के लिए प्रोजेक्ट की रफ्तार बढ़ाई गई। छह साल में हमने 26 साल का काम पूरा किया। इस तरह के प्रोजेक्ट में देरी से देश का नुकसान होता है। कनेक्टिविटी से देश के विकास का सीधा संबंध होता है। खासतौर पर बॉर्डर एरिया में कनेक्टिविटी सीमा सुरक्षा से जुड़ी होती है। पीएम ने कहा कि 2014 के बाद सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रोजेक्टों में काफी तेजी आई है। पूर्वोत्तर इकसठ सड़कों का काम 2012 तक पूरा होना था। पीएम मोदी के सत्ता में आने के बाद 102 रणनीतिक सड़कों के निर्माण को मिली रफ्तार। पूर्वोत्तर में 102 सड़क परियोजनाओं में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण तिहत्तर सड़कें बनी थीं, लेकिन कांग्रेस की लेट लतीफ कार्यशैली की भेंट चढ़ गई। सीएजी की रिपोर्ट के मुताबिक इनमें से 4,644 करोड़ की लागत से निर्मित होने वाली इकसठ सड़कों के 2012 तक पूरा करना था, लेकिन मार्च 2016 तक केवल 22 सड़कों का निर्माण पूरा हो सका था। गौरतलब है कि इन 22 सड़कों के निर्माण पर ही चार हजार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए खर्च हो गए। हालांकि मोदी सरकार ने इसमें बढ़ोतरी की और तेजी से काम पूरा करने के लिए अभियान चला दिया। चीन भारत सीमा पर महत्वपूर्ण 3488 किलोमीटर लंबी ये सड़कें जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश तक फैली हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी संवेदनशीलता को देखते हुए तिहत्तर सड़कों के निर्माण का लक्ष्य भी निर्धारित कर दिया है।
इनमें से 46 सड़कों का निर्माण रक्षा मंत्रालय कर रहा है और शेष 27 सड़कों के निर्माण की ज़िम्मेदारी गृह मंत्रालय के हाथों में सौंपी गई है। इनमें से 24 सड़कें बनकर तैयार हो चुकी हैं और बाकी सड़कों का काम वर्ष 2020 तक पूरा कर लिया जाएगा। कांग्रेस ने 2013 में किया था शिलान्यास, पीएम मोदी ने झुग्गी में रहने वालों को सौंपे फ्लैट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 नवंबर 2022 को कहा कि दिल्ली की झुग्गी झोंपड़ी में रहने वाले गरीबों को पक्का मकान देने के संकल्प में हमने एक अहम पड़ाव तय किया है। पीएम मोदी ने राजधानी में विज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में दिल्ली की झुग्गी बस्तियों में रहने वाले परिवारों को नए फ्लैट वितरित किए गए। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार दिल्ली को देश की राजधानी के अनुरूप एक शानदार सुविधा संपन्न शहर बनाना चाहती है। सरकार के अनुसार दिल्ली में झुग्गी झोंपड़ी में रहने वाले गरीबों को फ्लैट देने के लिए चल रही परियोजना का पहला चरण पूरा हो चुका है। इस योजना में 3024 फ्लैट पूरी तरह तैयार है। इनका निर्माण लगभग 345 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है और इनमें सभी नागरिक सुविधाएँ प्रदान की गई हैं। इन फ्लैट में टाइलें, रसोई में ग्रीन मार्बल काउंटर लगे हैं। परिसर में सामुदायिक पाकर, electric substation, sewage treatment plant, pipeline जैसी सार्वजनिक सुविधाएँ, स्वच्छ जल आपूर्ति, लिफ्ट, भूमिगत वाटर टैंक जैसी सुविधाएँ उपलब्ध की गई हैं। दिल्ली के कालकाजी इलाके में मुख्यमंत्री रहते हुए शीला दीक्षित ने 2013 में इस आवासीय योजना का शिलान्यास किया था। आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। हमें अपनी राय ज़रूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें यूपीआई नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर सहायता राशि देकर हमें प्रोत्साहित करें। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Only News Nation.